ये कहानी एक अलग ही दुनिया की है, जहाँ चार ऐसी नेशन यानी कौमें रहती हैं जिनके पास अपनी अपनी सुपर पावर्स हैं। इनमें से एक है एयर बेंडर्स, जिनके पास हवा को कंट्रोल करने की ताकत है। दूसरे फायर बेंडर्स, जो कहीं भी आग लगाकर उसे कंट्रोल कर सकते हैं। फिर वाटर बेंडर्स, जो कि पानी को कंट्रोल कर सकते हैं। और आखिर में अर्थ बेंडर्स, जिनके पास जमीन और उसकी मिट्टी को कंट्रोल करने की ताकत है। ये सभी लोग अपनी ताकतों का इस्तेमाल करते हुए लड़ना पड़े, इस दुनिया में जंग ना हो जाए, इनके लिए Avatar यानी एक ऐसे इंसान का होना जरूरी है जिसके पास हवा, पानी, आग और जमीन चारों एलिमेंट्स को एक साथ कंट्रोल करने की सुपर पावर हो। पता चला है कि फायर बेंडर्स ने अब इस दुनिया में हुकूमत करने की ठानी है और इसीलिए वो बाकी सभी बेंडर्स को मार रहे हैं। इस जंग को रोकेगा Avatar Aang, जो कि इस वक्त एक एयर बेंडर है। उसे उसके मास्टर एयर बेंडिंग के लिए ट्रेन करते हैं, पर अभी तक Aang अपने Avatar होने की सच्चाई नहीं जानता। इसीलिए बाकी एयर बेंडर्स Aang के मास्टर पर गुस्सा हो रही हैं कि Aang को अपनी Avatar वाली ट्रेनिंग शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि अब फायर बेंडर्स उन लोगों के इलाके में घुसकर उन्हें मारना चाह रहे थे। मास्टर भी सही वक्त देखकर Aang को उसके Avatar होने की सच्चाई बताते हैं और कहते हैं कि तुम्हें जल्द ही ट्रेनिंग पूरी करके फायर बेंडर्स की तरफ से होने वाले इस जुल्म को रोकना होगा। Aang जो कि बस बारह साल का था, ये सारी बातें समझ नहीं पाता। इतनी बड़ी जिम्मेदारी से घबराते हुए वो मास्टर से कहता है कि मैं Avatar नहीं बनना चाहता। इन सब चीजों ने उसका मूड भी ऑफ कर दिया था, जिसे ठीक करने के लिए वो अपने पेट से बातें करता है और उसके साथ उड़कर सैर पे चला जाता है, जबकि उसके पीछे पीछे उसके इलाके में आग का हमला हो चुका था। फायर बेंडर्स ने एयर बेंडर्स के पूरे ही टेम्पल को थोड़े ही टाइम में तबाह कर दिया था। वो लोग सभी एयर बेंडर्स के साथ ही Aang के मास्टर को भी मार चुके थे और जो बचा था वो सिर्फ Aang ही था, जो अपने पेट के साथ सैर पे निकला था, पर तूफान की लपेट में आकर वो पानी में गिरता है। इससे पहले कि वो पानी में डूब जाता, हमें दिखाया जाता है कि उसकी Avatar की ताकतें जागी हैं। उसके सर में बने टैटू से तेज रोशनी निकली थी। इस सीन के बाद कहानी में पूरे सौ साल गुजर जाते हैं और अचानक एक बर्फीले पहाड़ में से तेज रोशनी निकलने के साथ एक बड़े धमाके की तरह वो पहाड़ फट जाता है, जिसमें से अब Aang निकला था। ये वाटर बेंडर्स का इलाका था जहाँ कटारा नामी वाटर बेंडर अपने भाई के साथ ट्रेनिंग कर रही थी। ये वाकया देखकर वो दोनों घबरा जाते हैं और Aang को अपने टेम्पल में ले आते हैं। Aang का यहाँ से निकलना फायर बेंडर्स का प्रिंस ज़ुको भी देख चुका था, जो दुनिया में Avatar को ही ढूंढने के मिशन पे था। यहाँ वाटर बेंडर्स के टेम्पल में जब Aang को होश आता है तो वो अपने साथ होने वाला सब कुछ यहाँ लोगों को बताता है कि जब उसके इलाके में आग का हमला हुआ था तो तब वो सैर के लिए वहाँ से निकला हुआ था और एक तूफान में फंसने के बाद उसे इस टेम्पल में होश आया है। वाटर बेंडर्स की एक ओल्ड लेडी उससे कहती है कि ऐसा कैसे हो सकता है, जिस हमले की तुम बात कर रहे हो वो आज से पूरे सौ साल पहले इस दुनिया में हुआ था, जिसमें सभी एयर बेंडर्स मारे गए थे, उनकी पूरी नस्ल खत्म कर दी गई थी।
यहाँ तक कि काफी वाटर बेंडर्स भी उस जंग में मारे गए। बस ये कटारा ही उनके कबीले में आखिरी वाटर बेंडर बची है। Aang से थोड़ी और बात करने पर वो ओल्ड लेडी पता चला लेती है कि Aang एक Avatar है और इस दुनिया में बचा आखिरी वाटर बेंडर भी। Aang ने यहाँ पर अपने पेट को भी बुला लिया था। कुछ दिन वो यहीं रुकता है और वाटर बेंडर कटारा का अच्छा दोस्त बन जाता है, जिसे अभी तक अपनी पावर्स पर कंट्रोल करना नहीं आया था। Aang उसे अपनी सोल और इमोशंस पर कंट्रोल करते हुए फोकस करने की स्किल बताता है, जिसकी मदद से अब वो अच्छे से वाटर बेंडिंग कर पा रही है। दूसरी तरफ फायर बेंडर्स का प्रिंस जुकू अपने अंकल के साथ मिलकर Avatar Aang को पकड़ने के लिए वाटर बेंडर्स के विलेज में आता है और गांव वालों से जब शराफत के साथ Aang को उसके हवाले करने का कहता है तो उसे बचाने के लिए कटारा का भाई जुकू को लड़ने का चैलेंज दे देता है। जुकू एक ट्रेंड फायर बेंडर था, जबकि उसके सामने एक आम इंसान जिसे वो बड़ी आसानी से हरा चुका था। इससे पहले कि वो अपने सामने वाले लड़के को मार देता, लड़ाई खत्म करने के लिए Aang सामने आता है और उनके साथ चला जाता है। Aang को शिप के जेल में डाला गया था। Aang यहाँ अपनी एयर बेंडिंग की स्किल्स का इस्तेमाल करते हुए बड़े ही आराम से अपनी कैद की चाबियां चुरा यहाँ के सिपाहियों को चकमा दे कैद से निकलकर जुकू की इस शिप का विजिट करता है, जहाँ उसे Avatar पे लिखी जुकू की किताब मिलती है, जिसे चुरा जैसे ही वो शिप से उड़ता है तो जुकू की नजर में आ जाता है। जुकू आग से Aang पर हमला कर रहा था, जिससे बचते हुए इससे पहले कि वो पानी में गिरता, कटारा और उसका भाई Aang को उसी के पेट पर बचाने वहां पहुंच चुके थे। ये लोग एयर बेंडर्स के टेम्पल में जाते हैं जहां सब बर्बाद था। वहीं जब Aang को अपने मास्टर की हड्डियां नजर आती हैं तो दुख और गुस्से से उसका बुरा हाल हो जाता है। ऐसे में उसकी सारी Avatar की पावर्स एक बार दोबारा से जाग उठती हैं, जिनको अपने दिल पर कंट्रोल करते हुए उसने बहुत मुश्किल से काबू में किया था। वो बहुत ज्यादा रो रहा था। इस वक्त कटारा उसे हौसला देती है। Aang कहता है कि मेरी वजह से सौ साल पहले मेरी दुनिया खत्म हो गई, पर अब मैं पहले वाली गलती नहीं दोहराऊंगा। मैं अब Avatar की ट्रेनिंग खुद से पूरी करूंगा। प्रिंस जुकू की Avatar पर लिखी हुई बुक जो उसने शिप से चुराई थी, उसके जरिए उसे पता चलता है कि Avatar की ट्रेनिंग स्टार्ट करने के लिए उसे पहले पिछले सभी Avatar की पावर्स को जगाना होगा। इसीलिए पहले वो कियोशी Avatar के टेम्पल में जाते हैं, जो उनके पास ही एक आइलैंड पे था। लेकिन वहां जाने पर आइलैंड के लोग उन पर हमला करके उन्हें पकड़ने वाले होते हैं कि कियोशी की मूर्ति से Aang के ऊपर एकदम से रोशनी गिरती है, जो देख आइलैंड के लोग हैरान होते हैं और उन्हें अपने सरदारों के पास ले आते हैं। ये Aang और Aang के साथियों को बताते हैं कि असल में उनके पास किसी तरह की भी बेंडिंग पावर्स नहीं है, जिनकी वजह से वो अपने आप को बचा नहीं सकते, इसीलिए वो किसी अनजान इंसान को अपने आइलैंड में नहीं आने देते। Aang कहता है पर मुझे बस कियोशी Avatar के बारे में जानना है, उनकी पावर्स को जगाना है, क्योंकि मैं खुद एक Avatar हूँ। ये सुन वो लोग उसकी मदद को मान जाते हैं और रात में यही उनका पीछा करते हुए जुकू भी पहुंच जाता है और आइलैंड के लोगों से कहता है कि हम यहाँ पर एक मुजरिम को पकड़ने के लिए आए हैं। अगले दिन Aang दोबारा कियोशी की मूर्ति के पास जाता है और इस मर्तबा जब मूर्ति से रोशनी उसके ऊपर गिरती है तो वो अचानक ही सोल्स यानी रूहों की दुनिया में पहुंचकर Avatar कियोशी से मिलता है, जो उसे बताती है कि तुम्हारी पहले Avatar की ट्रेनिंग ना करने की वजह से दुनिया इस हाल तक पहुंची है और अब भी अगर तुमने ट्रेनिंग ना की तो वाटर बेंडर्स का इलाका भी तबाह हो जाएगा, जिसके विजन्स भी कियोशी ने Aang को दिखाए थे। वो कहती है कि ट्रेनिंग तुमने खुद से अकेले रहकर करनी है, सबका साथ छोड़कर, क्योंकि हमारे करीबी लोग ही हमारी कमजोरी होती है और Avatar कमजोर नहीं हो सकता। जिसके फौरन बाद कियोशी अपनी Avatar वाली पावर्स का इस्तेमाल करते हुए Aang की बॉडी पर कब्जा करके अपनी इंसानों वाली दुनिया में लोगों की मदद के लिए आती हैं, जहां उसे पता चल गया था कि उसके लोग मुश्किल में हैं। उनके ऊपर फायर बेंडर्स ने हमला कर दिया था। इस जगह पहले कटारा जुकू से लड़ रही थी, वो उसे अच्छी टक्कर देना चाहती थी, पर अभी खुद पूरी तरह ट्रेन ना होने की वजह से वो ऐसा नहीं कर पाती। पर कियोशी ने तो कुछ ही देर में अपने चारों एलिमेंट्स की बेंडिंग पावर्स का इस्तेमाल करते हुए फायर बेंडर्स के सभी सिपाहियों को वहां से दूर गिराया था। सभी डर कर यहाँ से भाग चुके थे। जिसके बाद कियोशी Aang की बॉडी से निकल जाती है और वो अपने असल हालत में आ जाता है। गांव वाले Aang का शुक्रिया करते हैं क्योंकि उन्हें तो Aang ही अपने दुश्मनों से लड़ता नजर आया था। जिसके बाद Aang अपने साथियों के साथ वाटर बेंडर्स के इलाके की तरफ चल पड़ता है, क्योंकि उसे कियोशी ने बताया था कि वाटर बेंडर्स के इलाके में अब बहुत बुरा हमला होने वाला है, इसलिए वो पहले वाटर बेंडिंग सीखकर उस इलाके को बचाने का इरादा करता है। इस सीन में दिखाया जा रहा है कि Avatar कियोशी के आइलैंड से हारने के बाद जुकू से जुकू के ही आर्मी के लोग मिलते हैं, जो उससे पहले उसका साथ ना देने की वजह से माफी मांग रहे थे। यह आदमी जुकू से कहता है कि अगर आप पहले ही हमें Avatar के मिलने के बारे में बता देते तो हम जरूर आपका साथ देते। जुकू इस आदमी से कहता है कि ठीक है, ये बात तुम्हें पता चल गई, पर तुम अब ये बात किसी को नहीं बताओगे। लेकिन वो तो ये खबर जुकू के डैड को यानी फायर बेंडर्स के राजा को बता चुका था। जो खबर सुनते ही वो अपनी बेटी से कहते हैं कि देखो जुकू काबिल बनता जा रहा है, उसने Avatar को भी ढूंढ लिया है। ये बात सुनकर आमतौर पर तो उसकी बहन को खुश ही होना चाहिए था, लेकिन वो खुश इसलिए नहीं थी क्योंकि वो अपने डैड के बाद फायर बेंडर्स की खुद मलका बनना चाहती थी और इसका एक तरीका यही था कि वो जुकू से ज्यादा काबिल बने। यहाँ वाटर बेंडर्स के इलाके की तरफ उड़ते हुए Aang को अपने ही जैसा एक एयर बेंडर मिलता है जो हवा में उड़ रहा था। Aang फौरन ही उसका पीछा करते हुए एक ऐसे शहर में आता है जहाँ सभी अर्थ बेंडर्स रहते थे, जो जमीन, पत्थरों और जमीन की मट्टी को कंट्रोल कर सकते थे। Aang बेचारा ये देखकर थोड़ा उदास हो जाता है कि उसे जो बच्चा उड़ता हुआ दिखाई दिया था वो कोई एयर बेंडर नहीं था, बल्कि एक साइंटिस्ट का बेटा था और अपने डैड के दिए एक गैजेट की मदद से उड़ पा रहा था। ये लोग उस साइंटिस्ट से भी मिलते हैं जो उन्हें बताता है कि फायर बेंडर्स अक्सर यहाँ पर आग के धमाके करते रहते हैं, जिनसे बचने के लिए उसने काफी सारी इन्वेंशंस की हैं। साथ ही उसने बादशाह के लिए बहुत से हथियार भी बनाए थे। साइंटिस्ट का बेटा Aang से कहता है कि तुम तो एक एयर बेंडर हो ना, तुम हमारी मदद कर सकते हो। दूसरी तरफ इसी बच्चे के उड़ने की खबर फायर बेंडर्स को भी पता चलती है कि अर्थ बेंडर्स के एक इलाके में उड़ता हुआ लड़का दिखाई दिया है, जरूर वो एक एयर बेंडर होगा। फायर बेंडर्स का प्रिंस जुको इस बार भी अकेले अपने अंकल के साथ इस अर्थ बेंडर्स के शहर में आने का डिसाइड करता है और इसी शहर में कटारा एक ऐसे लड़के का पता चलाती है जो फायर बेंडर्स के लिए जासूसी कर रहा था और जब वो अपने साथी के साथ उनका पीछा करती है तो उन्हीं के हाथों पकड़ी जाती है। ये सभी फायर बेंडर्स मिलकर उसके ऊपर हमला कर देते हैं। वो अपने साथी के साथ मिलकर जल्द ही उन्हें हरा देती है, जबकि दूसरी तरफ उसका भाई एक साइंटिस्ट के साथ मिलकर बड़े एयर बलून का डिजाइन बनाने में कामयाब हो जाते हैं। इसी शहर में Aang ये पता चलाता है कि फायर बेंडर्स यहाँ पर अपनी आग से हमला नहीं करते, बल्कि वो तो इस शहर में किसी खास केमिकल का इस्तेमाल करते हुए आग के हमले और धमाके करवाते हैं और जरूर इनके शहर के अंदर का ही कोई आदमी फायर बेंडर्स की मदद करता है। Aang इस काम में मुलव्विस जिस लड़के का नाम बताता है, कटारा उसे जानती थी। उसी के साथ मिलकर तो उसने फायर बेंडर्स को हराया था। वो लड़का तो उसे अच्छा इंसान लगा था, लेकिन जब बाहर जाकर वो दोबारा उस लड़के से बात करती है तो वो लड़का उसे अपना प्लान बताता है कि कैसे वो साइंटिस्ट के सामान को बादशाह के पास ले जाते हुए एक बॉम्ब से बदल देंगे, जिसके नतीजे में वहाँ के बादशाह मर जाएंगे। कटारा को ये सुन बिल्कुल यकीन नहीं हुआ था कि जिस लड़के पे उसने यकीन किया वो इतना बुरा हो सकता है। वो अब Aang के साथ मिलकर बादशाह को बचाने के लिए निकलती है, जहाँ पर Aang का सामना जुको से हो जाता है। ये लोग लड़ते लड़ते शहर की तरफ आ जाते हैं। जुको जब अपनी फायर से Aang पर हमला करता है तो यहाँ शहर में आग लग जाती है, जिससे Aang अपनी एयर बेंडिंग स्किल्स की मदद से बुझाने में लग चुका था। अर्थ बेंडर्स को भी यहाँ फायर बेंडर के आने का जब पता चलता है तो उनके सिपाही फायर बेंडर को पकड़ने के लिए आ जाते हैं और तब जुको के अंकल इन सभी सिपाहियों के सामने अपनी फायर बेंडिंग की स्किल्स दिखाते हैं ताकि इन सबका ध्यान प्रिंस जुको की तरफ जाए ही ना, जिसके नतीजे में अंकल और Aang दोनों ही पकड़े जाते हैं। इसी दौरान फायर बेंडर्स का जब एक साथी बादशाह को मरवाने के लिए बम वाले एक बॉक्स के ऊपर आग से जले एक तीर से हमला करने वाला होता है तो कटारा अपनी वाटर बेंडिंग स्किल्स का इस्तेमाल करते हुए उस तीर को बुझाकर बादशाह की जान बचा लेती है। यहाँ कटारा का भाई साइंटिस्ट से पूछता है कि तुम बादशाह के खिलाफ ही काम क्यों कर रही हो, जिस पर वो जवाब देता है कि ये करना मेरी मजबूरी है, फायर बेंडर्स ने मेरे बेटे को मारने की धमकी दी हुई है। कटारा Aang से कहती है कि सारी बातें छोड़ो, हमें Aang को बचाने के लिए महल में जाना होगा और साइंटिस्ट महल के खुफिया रास्ते के बारे में इन दोनों को बताता है, जो जेल तक जाता था। सीन कट होकर हमें एक पास्ट का सीन दिखाया जाता है। सौ साल पहले जब Aang छोटा था, उसका एक दोस्त हुआ करता था, बहुत ही अच्छा, और वो एक अर्थ बेंडर था। मजेदार की बात की थी कि इस वक्त अर्थ बेंडर्स का जो बादशाह था वो Aang का सौ साल पुराना बचपन का दोस्त ही था, जो अब बूढ़ा हो चुका था, लेकिन वो Aang को देखते ही उसे एक ही नजर में पहचान जाता है। यहाँ कटारा और उसका भाई जो Aang को बचाने के लिए एक खुफिया रास्ते से महल की जेल की तरफ जा रहे थे, उनके रास्ते में एक खुफिया टनल आ जाती है, जिसके बाहर उन्हें एक आदमी भी मिला था जिसने उन्हें बताया था कि तुम इस रास्ते को अपने प्यार से ही पार कर सकते हो। लेकिन ये दोनों बहन भाई जो एक दूसरे पर एतबार नहीं करते थे, इस टनल में खो जाते हैं। बहुत ही मुश्किल से जब ये लोग आगे बढ़ रहे होते हैं तो इनका सामना एक मॉन्स्टर से हो जाता है। डर कर ये दोनों ही हाथ पकड़ लेते हैं। ऐसा करने पे वो मॉन्स्टर एकदम से खामोश हो चुका था। कटारा समझ जाती है कि ये उनके प्यार की वजह से हुआ है। वो इसी मॉन्स्टर से बाहर निकलने का रास्ता जब पूछती है तो मॉन्स्टर यहाँ की दीवार तोड़कर एक रास्ता बना देता है। और अब हमें दिखाया जाता है Aang को, जो कि अर्थ बेंडर्स के बादशाह का सामना कर रहा था। ये बादशाह बहुत ही ज्यादा गुस्से में था क्योंकि सौ साल पहले Aang की वजह से उनकी दुनिया तबाह हुई थी। इसका बदला लेने के लिए वो अपनी सारी अर्थ बेंडिंग पावर्स का इस्तेमाल करते हुए Aang के ऊपर हमला करता है। वो बहुत ही मुश्किल से अपने आप को बचा पाता है, जिस पर वो बादशाह गुस्से में उसे बताता है कि तुम अभी भी एक बच्चे की तरह सोचते हो, Avatar की तरह नहीं, और बच्चों के साथ मिलकर ही अजीब काम कर रहे हो। पर Aang जवाब में कहता है, मैं कुछ भी गलत इस बार नहीं सोच रहा, मैं हर हाल में इस मर्तबा दुनिया को हर बर्बादी से बचाऊंगा और इसमें मुझे तुम्हारी जरूरत भी पड़ेगी। ये सुन वो बादशाह खुश होकर उसे छोड़ देता है। दिखाया जाता है कि जंगल से गुजरते हुए ज़ुको के अंकल को जिस नई जेल में ले जाया जा रहा था, रास्ते में ही ज़ुको अर्थ बेंडर्स के सिपाहियों पर हमला करके अपने अंकल को छुड़वा लेता है। और हमें पास्ट का एक सीन दिखाया जाता है जिसमें हमें ज़ुको और उसके अंकल के रिलेशन के बारे में पता चलता है। ज़ुको ने उनका एक बेटे की तरह ख्याल रखा और जब ज़ुको को अपने फादर की तरफ से Avatar को ढूंढ लाने तक उनके इलाके में ना आने की सजा दी, तो तब अंकल ने उसके साथ आने का फैसला किया और तब से अब तक ये लोग साथ थे। ये दोनों मिलकर सभी सिपाहियों को अपनी फायर बेंडिंग स्किल से मार गिराते हैं। जबकि दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि Aang और कटारा दोबारा वाटर बेंडर्स के इलाके के लिए निकल चुके हैं। यहाँ पर Aang कटारा से कहता है कि तुमने जल्द ही वाटर बेंडिंग काफी अच्छे से सीख ली है, जिसका जवाब कटारा देती है कि मैं अपनी वाटर बेंडिंग स्किल्स को अपनी दादों की किताब की मदद से बढ़ा रही थी। इन्हीं बातों के दौरान रास्ते में जंगल के अंदर उन्हें आग लगी दिखाई देती है। जब ये लोग वहां उतरकर चेक करते हैं तो यहाँ एक छोटा सा गांव था। एक आदमी Aang को बताता है कि पहले कुछ यहाँ पे मॉन्स्टर्स थे जो इंसानों को गायब कर लिया करते थे और फिर फायर बेंडर्स ने भी यहाँ पर हमला करके हमारे इस इलाके को तबाह कर दिया। Aang को भी यहाँ पर एक दूसरे डायमेंशन की एनर्जी महसूस हो रही थी। सीन कट होकर हमें फायर बेंडर्स के शहर में ज़ुको की बहन को दिखाया जाता है, जो अपने डैड को कह रही थी कि उन्हें आर्मी जनरल की मदद से Avatar को ढूंढ लाना चाहिए। उसके डैड कहते हैं ठीक है, तुम ये भी करके देख लो, लेकिन जो Avatar को पहले लेकर आएगा वही यहाँ का राजा बनेगा। ये काम चाहे पहले तुम करो या जुकू, पर ये बात याद रखना कि जुकू बड़ी ही तेजी से आगे बढ़ रहा है। ये सुन वो लड़की काफी गुस्से में आ जाती है। जबकि इस सीन में हमें दिखाया जाता है कि तबाह हुए गांव के अंदर जहां Aang को दूसरे डायमेंशन की एनर्जी महसूस हो रही थी, वो अपनी Avatar वाली स्किल्स का इस्तेमाल करते हुए अपनी और अपने दोस्तों की सोल को उस दूसरी डायमेंशन के अंदर ले जाता है, जहां उनके सामने एक अजीब सा मॉन्स्टर आता है जो गुस्से में इन तीनों को एक ही हाथ से मारकर दूर गिरा चुका था और अब बहुत जोर से चिल्ला रहा था। इसी दुनिया में कटारा के भाई को एक फॉक्स मिलती है जो उससे कहती है कि जिस मॉन्स्टर को तुमने देखा है वो काफी दर्द में है, तुम उसे दर्द से निकाल दो, तुम्हारी सारी मुश्किलें हल हो जाएंगी। यहाँ दिखाया जा रहा है कि कटारा को कटारा की मॉम इसी दुनिया में नजर आ रही है। वो अपनी मॉम के पास जाना चाहती है, लेकिन अचानक ही फायर बेंडर्स का उनके ऊपर हमला हो जाता है, जिनसे बचाने के लिए कटारा की मॉम कटारा को एक जगह पर छुपा देती है और फिर फायर बेंडर्स उसकी आंखों के सामने उसकी मॉम को जलाकर मार देते हैं। ये उसकी बचपन की यादें थी जिनमें वो पूरी तरह खो चुकी थी कि अचानक एक नया मॉन्स्टर उसके सामने आकर उसे कैद कर लेता है। इसी दुनिया में कटारा के भाई को भी कुछ ख्याल आती हैं, जहां उसके फादर और उसके अंकल आपस में बातें कर रहे हैं कि ये लड़का किसी काम का नहीं है, वो कोई मास्टर नहीं बन सकता। ये बातें उसे दुख देती हैं। वो भी इन ख्यालों में खो जाता है और अचानक वो मॉन्स्टर जिसने कटारा को कैद किया था वो उसके भाई को भी कैद कर लेता है। अब तो Aang को भी इस दुनिया में अपना एयर बेंडर्स का टेम्पल नजर आ रहा था, लेकिन वो एक ही सेकंड में समझ आता है कि ऐसा नहीं हो सकता, ये कोई इल्यूजन है। वो अपना पूरा फोकस लगाता है और देखता है कि यहाँ पे असल में है क्या, और उसे यहाँ एक मॉन्स्टर दिखाई देता है जो उससे कहता है कि तुम कई साल बाद ऐसे इंसान मेरे सामने आए हो जो मेरे भरम से बच गए, वरना जो मेरे भरम में आता है उसे मैं कैद कर लेता हूँ। मैं जान चुका हूँ कि तुम एक Avatar हो, मैं पहले भी बहुत से Avatar से लड़ चुका हूँ। वो उससे पूछता है कि क्या तुम मेरी कोई चीज लेकर आए हो? Aang कहता है नहीं, मैं तो अपने दोस्तों को बचाने के लिए यहाँ आया हूँ। ये कहते ही उसके और मॉन्स्टर के दरमियान में लड़ाई शुरू हो जाती है, पर Aang जो यहाँ पे एक सोल था अपनी ताकतों का इस्तेमाल नहीं कर पा रहा था, इसीलिए वो इस मॉन्स्टर से हार जाता है और वहां से भागकर एक घर के अंदर आता है जहां पर उसे अपने मास्टर मिलते हैं। वो उनके गले लगकर उनसे कहता है कि आप कहाँ चले गए थे, मुझे आपकी जरूरत है। अब Aang उनसे पूछता है कि मैं इस मॉन्स्टर से अपने दोस्तों को कैसे बचाऊं। मास्टर बताते हैं कि ये मॉन्स्टर लोगों को उनकी पुरानी यादों के जरिए कैद करता है, पर Avatar इसके जाल में नहीं फंसते। पिछली मर्तबा Fire Nation के एक Avatar ने इनको अच्छी टक्कर दी थी और वो उनकी कोई खास चीज चुरा ले गया था। अगर तुम अपने दोस्तों को बचाना चाहते हो तो तुम जाकर इस मॉन्स्टर की वो चीज ले आओ। पर फायर बेंडर्स तो उनके दुश्मन थे, उनके इलाके में जाना Aang के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता था, पर Aang के पास कोई और रास्ता भी नहीं था, इसीलिए वो अब जल्दी से इस सोल की दुनिया से असल दुनिया में वापस आता है और फायर बेंडर्स के इलाके की तरफ बढ़ जाता है। यहाँ पर एक आदमी, एक फायर बेंडर जिसे लगता था कि चारों किस्म के बेंडर्स के दरमियान में अमन होना चाहिए, वो Aang की मदद के लिए मान जाता है और Aang को अपने Avatar वाले टेम्पल में लेकर आता है, जहां Avatar की जमा की हुई काफी सारी चीजें थी। पर Aang को अब ये समझ नहीं आ रहा था कि इसमें से मॉन्स्टर की अहम चीज क्या होगी। इससे पहले कि वो यहाँ से कुछ उठाता, यहाँ पर दूसरे फायर बेंडर्स Aang को पकड़ने के लिए आ जाते हैं। अच्छा फायर बेंडर Aang से कहता है कि तुम अपना काम करो, इनको मैं खुद संभाल लूंगा। वो उन फायर बेंडर्स को संभालने की कोशिश में लग जाता है, जबकि Aang अपनी Avatar वाली पावर्स का इस्तेमाल करते हुए फायर बेंडर्स के Avatar से मिलता है, जो उसे बताते हैं कि मेरे पास उस मॉन्स्टर की माँ की मूर्ति है। वो अब असल दुनिया में वापस आकर जल्दी से वो मूर्ति उठाकर मॉन्स्टर के पास जाने ही वाला था कि यहाँ एक और मॉन्स्टर Aang के ऊपर हमला कर देता है। ये मॉन्स्टर एक बाउंटी हंटर का था जिसे ज़ुको और उसके अंकल ने Avatar को पकड़ने के लिए हायर किया था। ऐसे Aang उन दोनों के कब्जे में आ जाता है। Aang दोनों को समझाता है कि प्लीज मुझे थोड़ा वक्त दे दो, मुझे अपने दोस्तों को बचाने दो, फिर मैं दोबारा खुद तुम्हारे पास आ जाऊंगा। जिस पर ज़ुको उसे जवाब देता है कि दूसरों को बचाने की सोच हमें कमजोर बना देती है। और यही से हमें एक पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर ज़ुको के डैड जंग में लड़ने की एक स्ट्रेटेजी बना रहे थे, जिनके मुताबिक वो काफी सारे अपने ही सोल्जर्स को मरवा कर दुश्मन को डिस्ट्रैक्ट करके खत्म कर देंगे। पर इस ख्याल पे ज़ुको का कहना था कि हमें अपने लोगों को नहीं मरवाना चाहिए। अपनी स्ट्रेटेजी पे सवाल उठाने की वजह से ज़ुको के डैड उससे कहते हैं कि तुम्हें इसकी सजा जरूर मिलेगी। सीन कट होकर हमें प्रेजेंट में दिखाया जाता है कि ज़ुको के डैड ने ज़ुको के ही सामने अपनी आर्मी भेजी थी, जो उनसे कह रही थी कि तुम आराम से Avatar को हमारे हवाले कर दो, नहीं तो हमारे पास तुम्हें मारने तक के ऑर्डर्स हैं। ना चाहते हुए भी ज़ुको को Avatar को अपने डैड के सिपाहियों के हवाले करना पड़ा था। ये लोग Aang को ले जाकर एक टेम्पल में बांध देते हैं और रात होने पर उसे कोई बचाने के लिए आ जाता है। यहाँ हमें एक फाइट दिखाई जाती है जिसमें Aang और उसे बचाने वाला सिपाही बाकी सभी सिपाहियों से लड़ते हैं और यहाँ से गायब हो जाते हैं। Aang देखता है कि उसे बचाने वाला और कोई नहीं बल्कि ज़ुको ही था। वो ये देखकर हैरान भी होता है और ज़ुको से कहता है कि तुम काफी अच्छे हो, तुमने मेरी मदद की, हालांकि तुम मेरे दुश्मन थे और तुम्हारी Avatar पर लिखी हुई किताब वो भी बहुत शानदार है, तुम बहुत ज़हीन हो। ज़ुको कहता है पागल मत बनो, मैं अभी भी तुम्हारा दुश्मन हूँ और किसी भी हाल में तुम्हें खुद पकड़कर अपने इलाके में जाना चाहता हूँ। ये बात कहते ही वो Aang के ऊपर हमला कर देता है और दोनों एक दूसरे से लड़ने लग जाते हैं। Aang उसके हमले का मुकाबला करते हुए उसी को गिरा देता है और उससे कहता है कि मुझे लगता है कि तुम्हारे चेहरे के साथ साथ तुम्हारे दिल पे भी एक गहरी चोट है। और इस कहानी को जानने के लिए हमें पास्ट में दिखाया जाता है कि ज़ुको के डैड ज़ुको से लड़ रहे हैं। ज़ुको उन्हें अच्छी टक्कर देता है लेकिन चाह कर भी उन्हें मार नहीं पाता, जिस पर उसके डैड उसे कहते हैं कि दूसरों को बचाने की चाह हमें कमजोर बना देती है। जुको ने अपने डैड को ना मारकर अपने आप को कमजोर साबित कर दिया था और इससे पहले भी उसने अपने डैड की बनाई एक स्ट्रेटेजी पे सवाल उठाया था। इन दोनों चीजों की सजा उसके डैड उसकी एक आंख जला कर देते हैं। सीन कट होकर दोबारा प्रेजेंट भी शिफ्ट होता है, जहां Aang जुको को एक बोट में बिठाकर उसे वहां से ये कहते हुए भेज देता है कि मैं अपने दोस्तों को बचाने के बाद तुमसे जरूर मिलूंगा। जुको उसके ऊपर आग से हमला करता है, जिसका Aang के ऊपर कोई असर नहीं होता। सीन कट होकर पास्ट में हमें दिखाया जाता है कि जब जुको की आंख जली हुई थी तब उसके डैड उसके पास आकर कहते हैं कि तुम्हें जंग में एक सिपाहियों के बैच को बचाने की बहुत पड़ी थी, इसीलिए अब तुम्हारी सजा है कि तुम उसी बैच के साथ हमारे इस इलाके से निकल जाओगे, तब तक के लिए जब तक तुम्हें कोई Avatar नहीं मिल जाता। खैर, नए सीन में दिखाया जाता है कि Aang दोबारा जले हुए गांव में आकर दूसरे डायमेंशन में पहुंच चुका था। वो वहाँ मॉन्स्टर को मॉन्स्टर की गुमी हुई मूर्ति वापस करता है, जिसके बदले ये मॉन्स्टर वहाँ सभी इंसानों को आजाद कर देता है। Aang को यहाँ कटारा और उसका भाई मिले थे, जिनको देखने से ज्यादा वो इस चीज से खुश था कि बाकी गांव वाले अपने गुमे हुए लोगों से मिलकर काफी खुश हो रहे थे। ये लोग फाइनली अब वाटर बेंडर्स के इलाके में पहुंच जाते हैं, जहाँ सभी वाटर बेंडर्स Avatar को देखकर इसलिए खुश हैं कि वो जानते हैं कि फायर बेंडर्स उनके ऊपर हमला करने वाले हैं और Avatar के यहाँ होने की वजह से वो उनसे जंग बहुत ही आसानी से जीत जाएंगे। जबकि फायर बेंडर्स के इलाके के अंदर जुको की बहन यहाँ कुछ लोगों से फाइट कर रही है अपनी फायर बेंडिंग स्किल्स के जरिए, और उसके डैड उसकी स्किल्स को देखकर कहते हैं कि नहीं, तुम तो बहुत स्लो, बहुत बेकार हो। ये सुन उस लड़की को गुस्सा आ जाता है और वो अपने दोस्तों से कहती है कि मैं सब जानती हूँ ये मेरे डैड की चाल है, वो असल में मुझे बादशाह बनाना ही नहीं चाहते, वो चाहते हैं कि उनका बेटा जुको ही बादशाह बने, लेकिन मैं उससे ज्यादा काबिल हूँ और मैं ये बात प्रूफ करके रहूंगी। वाटर बेंडर्स के इलाके में जब बड़े वाटर बेंडर्स Aang से बात करते हुए जंग की स्ट्रेटेजी बनाने का सोचते हैं तो Aang उन्हें कहता है कि मैं अभी इन चीजों के लिए काफी छोटा हूँ और अभी तक अपने दोस्तों की मदद लेता हूँ। तो ये सुन वो गुस्सा हो जाते हैं और उससे कहते हैं कि तुम कैसे Avatar हो, एक बेकार Avatar जो अपने कामों में अपने दोस्तों की मदद लेता है। हालांकि Avatar में इतनी ताकत होनी चाहिए कि वो किसी भी मुसीबत का अकेले में मुकाबला कर सके। Aang बेचारा ये सब सुन उदास हो चुका था। यहाँ कटारा जो कि एक अच्छी फायर बेंडर थी, वो जब यहाँ के लोगों से मिलती है तो उसे पता चलता है कि यहाँ की औरतें तो जंग में हिस्सा ही नहीं लेती, बल्कि वो अपनी वाटर बेंडिंग स्किल लोगों की सेहत को ठीक करने के लिए इस्तेमाल करती हैं। और ये बात कटारा को काफी गलत लगती है। यहीं पर Aang अब एक नए Avatar से मिलता है उनकी पावर्स को एक्टिवेट करने के लिए, और ये Avatar Aang से कहते हैं कि तुम मेरी वाली ही गलती कर रहे हो, मैंने भी अपने लोगों को छोड़कर सोल्स की दुनिया में लोगों की मदद करना शुरू की थी और इसी वजह से लोग अभी तक मेरी इज्जत नहीं करते और यही सब तुम्हारे साथ भी हो रहा है। तुम्हें अपने दोस्तों को छोड़कर अपनी ट्रेनिंग पर ध्यान देना चाहिए। इन्हीं वाटर बेंडर्स के इलाके के अंदर कटारा के भाई को एक लड़की मिलती है सफेद बालों वाली, जिससे मिलकर उसे लगता है कि वो पहले उससे मिला हुआ है। अचानक उसे याद आता है कि ये लड़की उसे सोल की दुनिया में मिली थी, उस फॉक्स की शक्ल में जिसने उसे मॉन्स्टर की मदद करने को कहा था। पर ये कितना अजीब था कि एक लड़की सोल्स की दुनिया में भी हो और असल दुनिया में भी। तब ये लड़की उसे बताती है कि असल में बचपन में मैं बहुत बीमार रहती थी, इसीलिए मेरे डैड ने चांद की रूह से मदद मांगी, जिस चांद की मदद से ही हम लोग वाटर बेंडिंग कर सकते हैं। चांद की रूह ने मुझे अपनी रूह का थोड़ा सा हिस्सा दे दिया, जिसकी वजह से आज मैं जिंदा भी हूँ और किसी भी वक्त इस इंसानों की दुनिया से सोल्स की दुनिया में भी जा सकती हूँ। यही फायर बेंडर्स के इलाके के अंदर जुकू की बहन अपने डैड को अपनी ऐसी फायर बेंडिंग स्किल्स दिखाती है जिसमें उसने अपने हाथों से बिजली भी निकाल ली थी। ये देख उसके डैड खुश हो जाते हैं, जबकि इस सीन में हमें दिखाया जाता है कि फायर बेंडर्स अब वाटर बेंडर्स के इलाके पर हमला करने के लिए आगे बढ़े थे। उनके पास एक एयर बलून भी था जिसके अंदर फायर बेंडर्स के जर्नल थे। वाटर बेंडर्स भी दिमागी तौर पर इस जंग के लिए तैयार थे, पर उनके पास इतनी बड़ी फौज नहीं थी कि वो फायर बेंडर्स का सामना कर सके। तब कटारा उन्हें मशवरा देती है कि औरतें भी इस जंग में हिस्सा लें। अपनी बात को प्रूफ करने के लिए वो यहाँ के सरदार से अपनी अच्छी वाटर बेंडिंग स्किल्स के जरिए लड़ती है और ये प्रूफ कर देती है कि औरतें भी जंग में हिस्सा ले सकती हैं। यहाँ पर हमला हो जाता है। Aang, कटारा और सभी लोग इस हमले को रोकने में लग जाते हैं, लेकिन जुकू के अंकल अपने जर्नल को कहते हैं कि आज पूरा चांद है, वाटर बेंडर्स को अपनी ताकत चांद से मिलती है, इसीलिए आज वो लोग तुमसे हार नहीं सकते। और तब जर्नल जुकू के अंकल को बताता है कि मेरा प्लान तो उन्हें हराना है ही नहीं, बल्कि मेरा प्लान तो कुछ और ही है। मुझे पता है कि ऐसा चांद साल में एक मरतबा आता है और जिस दिन चांद पूरा गोल और इस तरह चमकदार होता है उस दिन चांद की सोल और समुद्र की सोल यही पीछे झरने के अंदर मिलती हैं। वो कहते हैं कि मैं उन दोनों सोल्स को ही मार दूंगा। जुकू के अंकल जर्नल से कहते हैं कि ये बहुत ही गलत आइडिया है, ऐसा करने से सोल्स की दुनिया में और इस दुनिया में बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, तबाही मच सकती है। लेकिन वो जर्नल कहता है कि मुझे इस चीज की कोई परवाह नहीं। वो अब झील के पास पहुंच जाता है चांद की रूह को ढूंढने के लिए, जबकि दूसरी तरफ जुकू Aang को पकड़ने के लिए यहाँ पे आ चुका है, जिससे कटारा अब लड़ रही है। और इस मर्तबा कटारा अपनी वाटर बेंडिंग की स्किल से बहुत ही आसानी से जुकू को अपनी कैद में कैद कर चुकी थी। यहीं पर वो जर्नल चांद की रूह को मारने लगता है। जुकू के अंकल उसे कहते हैं कि चांद की रूह की ताकत काफी ज्यादा होती है, एक Avatar से भी ज्यादा, तुम उसे नहीं मार पाओगे। लेकिन वो जर्नल वाटर बेंडर्स को खत्म करने के लिए चांद की रूह को पकड़ लेता है। ऐसे में चांद एकदम से लाल हो चुका था, जिसके बाद वो आदमी चांद की रूह को अपने जादुई खंजर से मार भी देता है और ऐसे चांद बिल्कुल काला पड़ जाता है। चांद के खत्म होने से वाटर बेंडर्स की ताकत भी खत्म हो जाती है। फायर बेंडर्स ताकतवर हो जाते हैं और वो हमला करके इनके इलाके को खत्म करने लगते हैं, यहाँ तक कि वाटर बेंडर्स का टेम्पल भी टूट जाता है। ये बिल्कुल वही सीन है जो कयोशी ने Aang के वियन में दिखाया था। Aang यहाँ के लोगों को बचाना चाहता था, लेकिन तभी उसे कयोशी की कही हुई वो बात याद आती है कि एक Avatar को लोगों की फिक्र छोड़कर खुद पे ध्यान देना चाहिए और अपनी पावर्स को उभारना चाहिए। ये सोचते ही वो समुंदर के बिल्कुल दरमियान में चला जाता है और अपनी रूह को समुंदर को दे देता है। एक Avatar और समुंदर की रूह मिलकर यहाँ बहुत बड़े मॉन्स्टर की शक्ल में आ जाती हैं, जिसके बाद वो फायर बेंडर्स के सभी जहाजों को तबाह करना शुरू कर देता है।
जुको ये देखकर उससे लड़ने के लिए आगे बढ़ता है और जुको को जिंदा देखकर फायर बेंडर्स का जर्नल गुस्से में आ जाता है क्योंकि उसने तो जुको को अपनी तरफ से मरवा दिया था। ये दोनों Avatar से लड़ना छोड़कर आपस में ही लड़ना शुरू हो जाते हैं। जुको इसको बहुत मारता है और जब वो उसे हरा देता है तो तब ये आदमी जुको को कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम इस Avatar को पकड़ के भी ले जाओगे तो क्या तुम्हारे डैड तुम्हें बादशाह बना देंगे? अरे नहीं, वो तो तुम्हें बेवकूफ बना रही हैं। वो तुम्हें आगे रखकर असल में तुम्हारी बहन को जोश दिलाते हैं, जिसकी वजह से वो तुमसे ज्यादा ताकतवर बन रही है और वो उसी को असल बादशाह बनाना चाहते हैं। और मैं भी तुम्हारी जान का दुश्मन क्यों हूँ? इसीलिए कि ये भी तुम्हारे डैड का ही हुक्म है। यही सीन कट होकर हमें उस लड़की को दिखाया जाता है जो चांद के सोल के टुकड़े की वजह से जिंदा थी, जिसे हमने फॉक्स की शक्ल में सोल्स की दुनिया में भी देखा था। वो अभी भी कटारा के भाई से बात कर रही थी। वो कटारा के भाई को कहती है कि एक मरतबा चांद ने मुझे अपनी सोल का टुकड़ा देकर मुझे जिंदा किया था और आज चांद को मेरी जरूरत है। ये कहते ही वो पानी के अंदर डूब जाती है, अपनी सोल को समुंदर और चांद के हवाले कर देती है और ऐसे चांद एक मरतबा फिर से जिंदा होकर आसमान में चमकने लगता है। सब कुछ ठीक होने के बावजूद भी Aang अभी भी एक मॉन्स्टर की शक्ल में ही था। वो वाटर बेंडर के इस इलाके के काफी तबाह होने की वजह से अभी भी गुस्से में था। जब कटारा उसे कहती है, Aang तुम बहुत अच्छे हो, तुम हमारे साथी हो, हम तुम्हारी फैमिली हैं, हम तुम्हें कमजोर नहीं कर रहे, बल्कि हम लोग तो तुम्हारी ताकत हैं, तुम अपने आप को ऐसे जाया मत करो, यहाँ के लोगों को तुम्हारी जरूरत है। ये सारी बातें सुनकर Aang का गुस्सा ठंडा होता है और वो पानी से बाहर निकल कर आता है एक बहुत ही ताकतवर Avatar की शक्ल में। पर बाहर आने पे भी वो दुखी था। उसे लग रहा था कि यहाँ पे जितनी भी तबाही हुई है उसकी वजह से हुई है, लेकिन उसके साथी उसे कहते हैं कि ये तबाही उसने नहीं की बल्कि फायर बेंडर्स ने की है। उसने तो यहाँ के कई लोगों की जान बचाई है और दुनिया को बहुत बड़े खतरे से भी बचाया है। Aang कहता है कि अब बस मैं पुरानी चीजों को भुलाकर अपने आगे के सफर पर ध्यान दूंगा, जिसमें कटारा उसे वाटर और एयर बेंडिंग सिखाने में मदद करने वाली थी। सीन कट होकर हम जुको और उसके अंकल को देखते हैं, जिनको अभी भी मालूम नहीं था कि उन्हें क्या करना है, क्योंकि उन्हें तो अपने ही बाप और भाई से धोखा मिल चुका था। दूसरी तरफ जुको के डैड, जिनको ये खबर मिलती है कि वाटर बेंडर्स के काफी सारे इलाके को तबाह करने के बावजूद भी फायर बेंडर्स उनसे हार चुकी हैं, तो वो हैरान कुन तौर पे इस खबर को सुनकर नाराज नहीं होते और अपने लोगों को बताते हैं कि ये तो उनकी सिर्फ एक चाल थी, वो कभी भी वाटर बेंडर्स के इलाके को तबाह करना ही नहीं चाहते थे। वो तो सिर्फ चाहते थे कि Avatar का ध्यान वाटर बेंडर्स के उस इलाके को बचाने में लग जाए, जबकि पीछे से उन लोगों ने तो अर्थ बेंडर्स के इलाके पे कब्जा कर लिया था, वो भी अपनी बेटी के जरिए। यहाँ उनके लोग उससे पूछते हैं कि जुको का क्या होगा, जिस पर जुको के डैड कहते हैं कुछ नहीं, कभी कभार हमें बड़ी बड़ी चीजों के लिए ऐसे कमजोर लोगों की कुर्बानी देनी पड़ती है। अर्थ बेंडर्स के इलाके पर कब्जा करके जुको की बहन बहुत ज्यादा खुश थी।
और कहानी के आखिर में हमें ज़ुको के डैड अपने साथियों को ये बताते हुए दिखाए जाते हैं कि अब अर्थ के ऊपर से एक फायर बॉल गुजरने वाला है, जिसकी वजह से उनकी ताकतें और भी बढ़ जाएंगी। और ये बताते हुए ये कहानी यहाँ खत्म हो जाती है।